हैलो फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स कमेंट सेक्शन के अंदर काफी लोग हमसे ये पूछ रहे थे कि सर क्या हम हमारे डोग को चावल दे सकते है या नहीं दे सकते हैं development राइस क्या हमारे डोग के लिए safe है या नहीं है ये भी बहुत ये common एक peculiar एक आपका doubt था जो कि मैंने comment section में readout किया उसी का solution करने के लिए आज की वीडियो बनाई जा रही है आपका एक और doubt था कि sir rice को हम daily दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं अगर दे तो हमको किस time देना चाहि रहेगा अगर हमारे डोग के लिए चावल safe नहीं है तो उसके पिछे reason क्या है तो यह चोटे-चोटे question का answer आज इस वीडियो में मैं आपको दे दूँगा तो प्लीज आप इस वीडियो को एंड तक देखना और observe करना जो भी मैं आपको बताऊंगा और एक request करूँगा अग आपके doubt को clear करना हमारा फर्ज है सबसे पहले तो मेरे पहले दोस्तों आपको मैं खुश कर देता हूं क्योंकि जो चावल है आप अपने डोग की डाइट के अंदर add कर सकते हों लेकिन जो चावल होना चाहिए वो प्लेन चावल होना चाहिए यानि उसके अंदर किसी भी तर आपके डोग के डाइटर बना देगा अगर आपका डोग पहले ही डाइटर सिस्टम से किसी भी तरह का इश्यू है उसे सफर कर रहा है तो अगर आप चावल दे रहे हो विद ग्रेवी के साथ तो आपके डोग का डाइजेशन स्ट्रॉंग हो जाएगा यानि काफी ज़्या मुला है तो अगर आप चीकन को राइस के अंदर मिला के दो तो वार चीकन की ग्रेवी आती है जो की और भी बहुत सारी प्रोटी इसका कर कर सकते हो उसको चावल मिला करो हमारे कि नहीं में थीनों पेल्टे दोस्तों दिन में एक टाइम को और वह बात बनाएगा इवनिंग का बनाएगा नेक्स नेक्स दे मोर्निंग में तो वैसे ही वह फ्रेश वगएरा होके नॉर्मल पोजिशन में चला जाएगा अब कई लोग बोल रहे थे कि सर चावल जो मैंने बहुत सारी वीडियोस के अंदर बताया कि चावल हमारे डोग के लिए सेफ नहीं है क्यों नहीं है वो सुन लेजिए सबसे पहले तो आपने यह चीज़ नोटिस की होगी कई बार हमारा जो डोग होता है पोटी करने के बाद अपनी फिशिस को ओवन लिक करना स्टार्ट कर देता है यानि उसको लिकिंग करना स्टार्ट कर देता है तो इसका मतलब है कि जो डोग ने चावल जो खाया है उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाया अब वो जो चावल है डाइजेस्ट होने में थोड़ा टाइम तो लगाते हैं भाई एकदम से डाइजेस्ट नहीं होंगे कार्भोहाइडेट का रिच शोर्स है लेकिन चावल अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होते और पांच घंडे तक स्टमक के अंदर खाने को रहना बहुत ज़रा ज़रूरी है अगर उससे पहले फिशिस कर ले तो जो चावल जो होते है सारे के सारे बाहर निकल जाएंगे या आपका डोग उसको समेल करेगा फिर उसको लिक करेगा तो सबसे बड़ा तो इसका जो ना द विक्तल्सके देना है और आपको एबसों करना है कि मेरा डोग कर भी पा रहें नहीं कर दो अर भी दूसरी चीज़े काने कि लिए उसको दे सकते हो तो थो प्रोटिन का किस्छा आगर मैं आपको बताऊं तो राइस के लब्रोटीन कंटेंट हाई है लेकिन कारभो हाईड्र में होता है तो अगर आप राइस को करना चाहते हो तो आप कर सकते हो कोई भी कंपलसरी नहीं है कि राइस को आपको एड़ करना है और स्पेशली यह बता दूं तो थोड़ा सा डाइजेशन में टाइम लेता है राइस एस कंपेर टू अजर फूड तो इसलिए आपको जो पूकोस का तो लेवल है उसके अंदर वेरियेशन आएगी मेंस डाइबेटिक वगयरा का भी सिस्टम देखने को आपको मिल सकता है तो इसके ओपर हम एक डीप एक वीडियो लेके आएंगे आपको नॉलेज देंगे बताएंगे कि यह इंडेक्स क्या होता है इससे क्या-क् कोच करने के लिए हमारे चैनल का सब्सक्राइब जरूर कर देना वीडियो लाते रहते हैं तो आपके डोग के लिए राइस सेफ इसलिए नहीं होगा विकोज उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स का ज़्यादा हाई होता है और जिसकी वद्धे से ब्लड के अंदर ग्लुकोस का लेवल भी वैरियेशन करेगा वैरियेबल होगा वो तो इसलिए राइस को हमको नहीं देना चाहिए लेकिन आप एक मोडरेट क्वांटिटी में राइस को अपने डोग को जरूर दे सकते हो बैट रहेगा आपके डोग के लिए और अगर अभी इमीडेटली आप उसको दे रहे हो डाइट के अंदर तो पहले मोडरेट क्वांटिटी में दो बाद में ही कंटिनू करना है आपको एक्सेसिवली ठीक है तो आपके सभी डाउट क्लियर हो गया होगे लेकिन फिर भी आपके माइंड के अंदर कुछ भी ऐसा डाउट बच गया है तो कमेंट सेक्शन मे जै हिंद जै भारत